हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका medicine review tips YouTube channel पर। आज हम इस वीडियो में NOBLOK Drops के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले। NOBLOK Drops का मेनली यूज़ सर्दी जुकाम की समस्या दूर करने में किया जाता है। यह बच्चों में इस्तेमाल करने वाला ड्रॉप है। आइए इस ड्रॉप के बारे में और अधिक विस्तार से जानते हैं। ये ड्रॉप कैसे काम करता है, क्या इस्तेमाल होता है, इस ड्रॉप के क्या बेनिफिट है, क्या साइड इफेक्ट है, इस ड्रॉप से जुड़े सभी सवाल के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। मैनकाइंड फार्मा कंपनी का ये 15 एम एल का ड्रॉप पैक आपको मेडिकल स्टोर पर चौंसठ रुपये में मिल जाएगा। दोस्तों, बताई गई कीमत समय के साथ कम या ज़्यादा हो सकती है। बात करते हैं इस ड्रॉप में मौजूद कंटेंट के बारे में। इस ड्रॉप के ईच एम एल के कंटेंट में पैरासीटामॉल I P एक सौ पच्चीस M G, phenylephrine hydrochloride I P two point five M G, chlorpheniramine maleate I P one M G यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद क्लोफेरामाइन यह एक एंटी एलर्जिक ड्रग है जो एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहने, आंखों में पानी आना और छींक आने में राहत देता है। इसमें मौजूद पैरासीटामॉल एक एंटी एलर्जिक और एंटीपायरेटिक ड्रग है। यह ब्रेन में उन केमिकल मैसेंजर को निकलने से रोकता है जिस वजह से दर्द या बुखार होता है। इसमें मौजूद फेनिलेफ्रिन ये एक नेजल डिकंजेक्शन है जो छोटी रक्तवाहिनियों को संकुचित करता है और बंद नाक और नाक के जाम होने की स्थिति में राहत देता है। बात करते हैं इस ड्रॉप के यूजेस के बारे में। doctor इसे किन किन समस्याओं में इस्तेमाल करते हैं। doctor इसे सर्दी बुखार की समस्या दूर करने में यूज़ करते हैं। इसे गले में खराश होने की समस्या, नाक बहने की समस्या, छींक आने की समस्या, शरीर में दर्द उत्पन्न होने की समस्या, बंद नाक, सिर दर्द, सर्दी जुकाम, इन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए doctor इस ड्रॉप का यूज़ करते हैं। इस ड्रॉप के अन्य यूज जानने के लिए आप अपने doctor या फार्मासिस्ट से संपर्क कर सकते हैं। आपके doctor उनके अनुभव से इस ड्रॉप का इस्तेमाल अन्य समस्याओं को दूर करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। बात करते हैं इस ड्रॉप के डोसेस के बारे में। याद रखें दोस्तों, इस ड्रॉप का डोज आपके बच्चे की उम्र और वजन पर निर्धारित रहता है, इसलिए आप इसे अपने बच्चों की समस्या अपने doctor को बताकर इस ड्रॉप का डोज उनसे निश्चित कर ले। इसे अपने मन से घर पर न ले। आप इसे 1 से 2 साल के बच्चों को 0.4 एम एल से लेकर 0.8 एम एल दिन में 2 से 3 बार अपने doctor के सलाह के अनुसार दे सकते हैं। साइड इफेक्ट इस ड्रॉप के इस्तेमाल से होने दुष्परिणाम। अगर आपके बच्चे को इस ड्रॉप में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो उन्हें बताया कि कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि उन्हें बताया कि कुछ साइड इफेक्ट महसूस हो तो आप तुरंत अपने doctor से संपर्क करें। इस ड्रॉप के इस्तेमाल से उन्हें दस्त, मितली, उल्टी, नींद आना, सिर दर्द, चक्कर आना, ये कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हो सकते हैं। प्रिकॉशन, इस ड्रॉप को यूज़ करते समय सावधानियाँ। अगर आपके बच्चों को इस ड्रॉप के इस्तेमाल से कोई साइड इफेक्ट होता है या फिर उन्हें इस ड्रॉप में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आप इस ड्रॉप का यूज़ ना करें। अगर आप पहले से अपने बच्चों को एक अन्य एंटीबायोटिक सिरप दे रहे हो तो उसकी सूचना अपने doctor को अवश्य दे।
इस वजह से इस ड्रॉप का ड्रग इंट्रैक्शन या ओवरडोज होने की संभावना कम होती है। अगर आपके बच्चों को कोई अन्य समस्या है तो उसकी सूचना भी अपने doctor को अवश्य दे। इस ड्रॉप को लगातार ज़्यादा दिन तक अपने मन से यूज़ न करें। जब तक आपके doctor ने इसे यूज़ करने को कहा है तब तक इसे यूज़ करें। इस ड्रॉप को यूज़ करने से पहले इसे अच्छी तरह से शेक करें और बाद में ही अपने बच्चों को दें। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और medicine review tips YouTube channel को सब्सक्राइब करें। उस चैनल पर आपको हमेशा मेडिसिन डोज मिलते रहेंगे। Thank you for watching this video.